अंबु आखे डाली पे और अंबु आखे डाली पे बुले रे को ये लिया को ये लिया है को ये लिया जिया मोरतर पे तू आज़ाब समरिया जिया मोरतर पे तू आज़ाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाज कि प्यारी कादीप अधेरों में नहीं नहीं जलता है नहीं जलता है मेरे भाईयों में आपको बता दो कि शायर कितना भी कमजोर हो अगर आप लोग दाद देंगे तो वो बहुत बड़ा है ना मुझे आप लोगों की जरूरत है हलाकि ना डाइस वालों के और नानाजम के मैं पढ़ते हूं देखेगा है इश्क वालों से कभी दिल नहीं समलता है और आज कल इश्क तो मिल जाता है बाजारों में प्यार मिल जाता है आज कल इश्क तो मिल जाता है बाजारों में प्यार मिल जाता है इमाल नहीं मिलता है और इश्क वालों से कभी दिल नहीं समलता है और चार मिसे पढ़ते हूं देखेगा कि जिन्दगी खुशगवार कर लोंगी जिन्दगी खुशगवार कर लोंगी तुम से जी भर के प्यार कर लोंगी और मुझे से मिलने का तुम जो वाद करो मुझे से मिलने का तुम जो बात करो उम्र भर इंतजार कर लोंगे वम्र बhr इंतिजार कर लोंगे वम्र भर इंतिजार कर लोंगे जिन्ददे खुश गवार कर लोंगे और चार मिस्टरे पढ़ते हूं उसके बाद मेकम्मल गजल अच्छा शेहर अज्युम मैं आपको बताना चाहता हूं हलांकि ये पावंदी लगा दी थी कि आपको न डाइस वालों की जरूरत है न नाजिम मुशायरा की इसलिए मैंने भी माई खटा के आगे रख दिया था मुझे ये कहना पड़ेगा कि हलांकि आपको मेरी जरूरत नहीं है लेकिन मुझे मुझे मुशायरे को कामियाब करने के लिए आपको कामियाब करने की जरूरत है इसलिए मुझे बोलना मेरी मजबूरी है क्योंकि मेरे नजर में सिर्फ मुशायरे की कामियाबी ही एक मकसद है एक बात बताना चाहता हूँ बेटा जितनी तुमारी उम्र है इसमें अगर दो का गोड़ा करोगी तो उससे ज्यादा वक्त मुझे मुझे मुशायरे की डाइस पे निजामत करते हुए हो गया है इसलिए कभी भी ओवर कॉन्फिडेंस में इतना बड़ा जुम्ला मत बोलो जिसका नुकसान हो जाए मैं आपको अल्ला ने बड़ी अच्छी आवाज दी है बड़ा रोशन मुस्तक्मिल आपका होगा आप बहुत दिनों तक मुशायरों पर राज करेंगी लेकिन आपको बड़ों की इज़त करने का सलीका सीखना पढ़ेगा ये जिम्मेदारी है मुशायरे की डाइस पर कि हम आपको ये बताएं कि आप किस तरह से मुशायरे में मुशायरे में अपना कलाम पढ़े एक बार मैं कहना चाहता हूँ अब आपको मेरे भरोसे की लाज रखनी है शहर अन्युम अब जो कुछ भी पढ़ेंगी आपको सुन कर दिखाना है कि सूरत गंज के लोग अच्छी शायरी को कैसे सुनते हैं और किस तरह से अपने शायरों का होसला बढाते हैं जोरदार तालियों से शहर अन्युम का होसला बढाईए ताकि ये अपना कलाम सुनाएं जी बहुत बहुत शुक्रिया आपकी बास सुनना मेरा फरिज़ा है आपने बड़े भाई हैं और छोटी बहन का फरिज़ा है कि मैं अपने बड़े भाई की बास सुनू मैं मुशारी की दुनिया में शेयर ऐसे पढ़ना चाहती हूँ कि वो मेरे बड़े बुजर्गों को भी समझ में आए और आप नोजवानों को भी समझ में आए क्योंकि मुशारी की दुनिया में अगर इज़त, मयार और वकार तहजीब है तो सब कुछे वरना कुछ नहीं मेरी उम्र छोटी है, मेरा कद छोटा है, लेकिन मेरी बात बड़ी है और मेरी बात बड़ी है, उसकी तहजीब समालना आप लोगों का काम है है की नहीं है, मेरा बताना काम है आप लोग करे या ना करे मैं पढ़ती हूँ अगर इन्हें नाजिमे मुशैरा बुलाया गया है तो हमें पढ़ने के लिए बुलाया गया है मैं पढ़ती हूँ चार मिसरे शिरुवात करती हूँ मैं पढ़ती हूँ देखेगा मुझे आप लोगों की जरूरत है मैं फिर भी यही कह रही हूँ मैं पढ़ती हूं देखेगा बाई आप पढ़ें मुतर्मा पढ़ें आप पढ़ें प्यार का दीप बुझाने जा रही हूं बात दिल की बताने जा रही हूं प्यार का दीप बुझाने जा रही हूं बात दिल की बताने जा रही हूं सुको दे दे मेरे दिल को खुदारा महाबत करके मैं पच्छता रही हूँ न करना इश्क चाहे जाँ चली जाए वह सिंभाई न करना इश्क चाहे जाँ चली जाए सताय याद या वो लटके आ जाए और जिसने दोखा दिया मुझे को महाबत में जिसने दोखा दिया मुझे को महाबत में तो है जिन्दगी उसकी समर जाए तो है जिन्दगी उसकी समर जाए न करना इश्क चाहे जाँ चली जाए के हम तो साजन के बिना भी सवर न जानते हैं जिस तरह फूल चमन में महक न जानते हैं और आज कल इश्क करके लोग बदल जाते हैं और जैसे गिरगिट भी अपना रंग बदल न जानते हैं हम को साजन के बिना भी सवर न जानते हैं जिस तरह फूल चमन में महक न जानते हैं और जो समझता हे हमें बे खिताब उन से यह कह दो जो समझता हे हमें बे खिताब उन से यह कह दो के हम भी इज़ार मुहाबत का हुनल जानते हैं हम भी इजहार मुहबत का होने जानते हैं जिस तरह फूल चमन में महक ना जानते हैं आई एक मतलब हदरात के खिर्मन में पढ़ती हूँ हादर करते हूँ देखेगा कि जो खिलों ने की तरह दिल को तोड़ देता है जो खिलों ने की तरह दिल को तोड़ देता है जो खिलों ने की तरह दिल को तोड़ देता है अरे उनसे कहे दो हाँ उनसे कहे दो के तोटे दिल को खिलों जोड़ देता है जो खिलों ने की तरह दिल को तोड़ देता है और जिसकी आखों में आखें डाल कर में बात करती थी जिसकी आखों में आखें डाल कर में बात करती थी जिसकी आखों में आखें डाल कर में बात करती थी और वो सामने बैठ के अब अपनी नजर मोड लेता है और एक शेर बाप और बेटी के हवाले से आज का दार और एक शेर में पढ़ती हूँ देखेंगा के आज कल जुकती नहीं बेटियां हैं बाप के आगे और बाप बेटी के लिए हाथ तक जोड देता है बाप बेटी के लिए हाथ तक जोड देता हैं उसे कह दो के तूटे दिल को ख़ड़ा जोड देता है और उनसे रिश्टा बड़ा ना जायज है दोसे तो सुन लो और जो मुहबत के नशे में ख़ड़ा को छोड देता है जो मुहबत के नशे में ख़ड़ा को छोड देता है आएगे आपके खितन लो पढ़ते हैं उसके बाद अपनी जगह लेती हैं बहुत अच्छा पढ़ रही बिटा पढ़ते हूं बहुत बहुत श्क्रिया जी जी पढ़िए मैं चार मिस्रे पढ़ते हूं पहले कि वो आस पास है वो आस पास है फिर भी नजर ना आता है मैरी खुशी के लिए जान भी लुटाता है मैरी खुशी के लिए जान भी लुटाता है और वो मेरी गल्दियों पे जबी डाटता है मुझे मैर उठ जाती हूं वो प्यार से मनाता है मैर उठ जाती हूं वो प्यार से मनाता है मेरी खुशी के लिए जाने भी लुटाता है एक गीत आप खिनमने पढ़ती हूँ हाजर करती हूँ देखेगा अम्बू आके डाली पे अम्बू आके डाली पे बोले रे को ये लिया हाँ को ये लिया हाँ को ये लिया अम्बू आके डाली पे अम्बू आके डाली पे बोले रे को ये लिया को ये लिया हाई को ये लिया जी या मोरतल पे तु आज़ा अब सवरी या जी या मोरतल पे कि रहे रहे के सजन तोरी याद सतावे माशालल हमारे काविज भाई बहुत अच्छा पढ़ते हैं और ये जितना अच्छा पढ़ते हैं उसे दो गुना ज्यादा खुबसूरत खुदी है माला इसलिए नहीं लाये थे ये कि इनको ये बहुत अच्छा पढ़ते हैं इसलिए नहीं लाये थे बलके आपने इतना अच्छा गीत शुरू किया है कि ये खत्रे में पढ़ गए थे इस चक्कर में माला लेकर आये थे कि मामला ठीक ठाक हो जाए मैं पढ़ती हूँ जी पढ़िए कि अम्बु आके डाली पे बुले रे को यलिया हाई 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 को यलिया जी आ मोरतल पे तू आजब सवरिया जी आ मोरतल पे के रही रही के सजन तोरी याद सतावे रतिया म सजन मोहे निंदिया नावे जब सय लगाई मने तो से पिरती याजिया मोरतल पे है जिया मोरतल पे तो अजाब सबरी याजिया मोरतल पे और जब से गए हो सजन तुम तो वी दश्वा और जब से गए हो सजन तुम तो वी दश्वा नहीं एको चुठिया भेजी नहीं एको फोनावा नहीं एकी चुठिया भेजी नहीं एको फोनावा प्यार में तो रहे हो गए हम तो बाबरिया जिया मोरा तर्पे तुम अज़ अब समरिया जिया मोरा तर्पे और आखिरी बन परती हो देखेगा के तुझ बिन सुना सुना लागे है या गनावा कहीं पे लागे नहीं देखो मेरा मनावा कहीं पे लागे नहीं देखो मेरा मनावा दिल को बागे हमरे दिल को हमारे बागे तो हरी सुरती या जिया मुरा तड़ पे तुझ आज़ाब सवरी या जिया मुरा तड़ पे हाई हाई जिया मुरा तड़ पे हाँ जिया मुरा तड़ पे दो आज़ाब सवरी या जिया मुरा तड़ पे चार मिसले पढ़के अपनी जगा लेती हैं पढ़िए पढ़िए अच्छा अच्छा देगे इधर जो लोग इस तरफ जिदर खवातीन के बैठने की जगा है इधर कोई साब आने की कोशिश न करें इधर से आने की हिम्मत न करें ये जाहर है के हमारी इधत है हमारी ही बेटियां है हमारी ही बेहने है जो इधर बैठी हुई है तो आप इस तरफ से कोई भी साब आने की कोशिश न करें ताकि इंतजामात में कोई खलल न पड़े मैं पढ़ते हूँ देखेगा के जहारे मुहबत को ये जहारे मुहबत को निभाना तो वफा जाने ये जहारे मुहबत को निभाना तो वफा जाने ये जहारे मुहबत को निभाना तो वफा जाने मेरे दिल में तो तू ही तू तरे दिल की ख़दा जाने मेरे दिल में तो तू ही तो तेरे दिल की ख़दा जाने तो मुझको जासे प्यारा है तो मुझको जासे प्यारा है मेरी आंखों का तारा है तो कितना खुब्सूरत है ये तो बस रहे नुमा जाने तो कितना खुब्सूरत है ये तो बस रहे नुमा जाने आखरी शेर पढ़ती हो अग्दम सच्छा शेर है पढ़ती हो देखेगा कि मुहाबत की कहाने को हर कोई पढ़ नहीं सकता ये तो मुम्ताज जाने है ये तो शाहे जहां जाने ये तो मुम्ताज जाने है अभी आप शहर अंजुम को सुन रहे थे इंस्टाग्राम वाली शायरी आपने सुनी फेस्बुक की रील वाली शायरी आपने सुनी और वो शायरी जिसमें घजब का बैलेंस था शायरी हो या ना हो बैलेंस बहुत घजब का था तरन्न के मिसरों में ऐसे लफ़ों को पिरोया गया था कि वो अच्छी शायरी लग रही थी एक बार तालियां बजा दीजे शेहर अंजुम के लिए लेकिन शेहर अंजुम को भी एक पैगाम दिये बगएर छोड़ूंगा नहीं उनको एक बात जरूर बताऊंगा बेटा अगर मुशायरे पढ़ने हैं तो अपने अबा से कहके एक अच्छे उस्ताद का इंतजाम करो मुशायरों के लिए अच्छी शायरी की भी जरूरत पड़ेगी जितने जरूरी अच्छा मेकप और अच्छा तरन्न्म है उतना ही जरूरी अच्छी शायरी भी है इस बात का भी ख्याल रखो